हलो दोस्तो वेल्कम बैक टू हेल्दिगेंग यूटुब सेनल दोस्तो आज भी बताऊंगा अगर आपका वजन कम नहीं हो रहा है तो आपका वजन कम करने का सही घर रिलूनुद्न रहाँ और जो है अगर आपका वजन बहुत ज्यादा है आप ज्यादा दावाई भी यो द्यावाई ले रहे हो वह इस वीडियो को आप देखोंगे यह तक देखके आप एक हपते के अंदर आपको रिजल्ट मिलेगा तो दोस्तों इस वीडियो को आगे वरनेस पहले एक रिक्वेश्ट करता हूँ आपसे जैसे वीडियो को देख रहे हो आपको इसी कुछ में वीडियो को लाइक कर देना है और सेनल को सब्सक्राइब नहीं किया ढूंडो यह मिल जाएगा तो आपको क्या करना है रोज सुब़ आप ध्यान से सुनो पहले आपको देख रहे हो यह होता है जिसा देख रहे हो यह इस तरह का मिलता है रोजो की यह किसी और मिल जाएगा कहीं पर भी मार्केट पर जाओ इस तरह का लाओ यह सबसे बेस्ट है यह सबसे बेस्ट क्वाइल्टी है ठीक है तो इसका प्राइस का बात करते हैं इसका प्राइस MRP 500 है लेकिन 300 तक लेगा ठीक है तो यह रोज सुभा इतना ज्यादा नहीं पाज से साथ छे साथ लेना है उसके साथ जो यहाँ पर देख रहे हो यह हो गया कज़वदम ऐल्मों के तरह यह कज़वदम है जैसे देख बार हो यह भी आपको मार्केट में मिलता है 499 यूपिस यहाँ पर देख रहे हो जो कि 4 350 में मिल जाएगा यह सिंपली इसका भी एक नमबर क्वालिटी है तो यह लेना है ठीक है दोनों को मिक्स करना है ध्यान से देखो मिक्स किया और तिसरी है आपका खजूर लेकिन बहुत लोग का कॉन्फ्यूज होते है कि कौन सा खजूर सबसे बेस्ट है आपको मैं बता दूँ एक खजूर होता है जिसका नाम है रॉयल क्रॉन कलमी रॉयल क्रॉन कलमी खजूर यह जो है सबसे बेस्ट है प्रिमियम साओधी डेट जो कि यहाँ पर लिखा है देख सकते हो यही खजूर आपको लेना है और यह तीनों को पानी से अच्छे से धोना है, अगर आपके पास जूष मेशन है. अगर आपका गलेंडर मेशन है, तो ये पूरा मिक्स करने के बाद थोड़ा दूद्र थोड़ा है, तो रख सथ पीओ, रख साथ मिक्स कर लेजास। अगर वह ऐसे नई यह होता है आपका लिभा का जो भी लिभर का जो भी प्रॉब्लम है क्योंकि ज्यादा तो लोगों का वजन इसलिए ज्यादा होता है जो भी आप खाते हो जो भी खाते हो वो ठीक से हजम नहीं हो पता है और ठीक से हजम नहीं होता है तो आपका ठीक से ट्वालेट क्लियर नह होता है तो जाहिर सी बात है आपका जो भी हजब नहीं होता है जो फैट होता है ना वह पैट में निकल जाता है मतलब पेट इतना ज्यादा बहार आ जाता है तो यह आप एक हपते एक महिने तक खाओ एक दो बर खाने से आपको result मिल जाएगा पूरा acidity gas अगर होता है acidity होता है और यहाँ पर देख सकते हो लिवर का कुछ प्रॉब्लम में होता है